Hello friends, welcome to our YouTube channel Taiyari exam ki. जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज का जो वीडियो देख लेगा उसमें 80 में 40 दम पक्का बना के आएगा, ठीक है। और आज का जो वीडियो मिस करेगा वो चालीस, अस्सी में 40 में नहीं बना के आ पाएगा, एक ना एक गलती जरूर रहेगा, ठीक है। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है। और अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, 40 महत्वपूर्ण प्रश्न जो 8 मार्च को आने की संभावना है। इसे ये जो सेट है आज का 6 डे है आज, इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा, पढ़िएगा और समझिएगा, क्योंकि इसके बाद कोई और वीडियो ऑब्जेक्टिव का हम नहीं बनाने वाले हैं। ये लास्ट वीडियो है मेरा। ओके, आइए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्वेश्चन नंबर पहला है, ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन देशों के बीच हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रूस और जर्मनी। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, मार्च 1946 में फ्रांस तथा वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Ho Chi Minh. Okay, question number three है आप लोगों के पास, पूर्ण स्वराज्य की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस Lahore. Okay, question number four है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वल्लभ भाई पटेल को, देखिए यहाँ पे कॉमा आ गया है, कॉमा आ गया है यहाँ पे, ये जो कॉमा है ना बुक में मिले तो आप लोग इसे हाईलाइटेड कर लीजिएगा और ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में और ज़रूर आएंगे और लड़ेगा भी, ठीक है। तो देखिए, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई? तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा बारदोली। ओके, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्या है, भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट कब पारित हुआ? तो अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में पारित हुआ। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा श्रमिक वर्ग। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, इनमें से सभी टिक करके आते हैं, तो ये गलत हो जाएगा आपका। देखिए, जो पूंजीपति जो अमीर रहेगा, जो काम करने वाला रहेगा, उसी का ना शोषण करेगा। तो कृषि वर्ग, कृषि वर्ग ऑप्शन में रहता है, मजदूर वर्ग रहता है, बहुत सारा ऑप्शन रहता है, लेकिन श्रमिक वर्ग is the right answer. आप लोग श्रमिक वर्ग मार के ही आइएगा। ओके, धोखा नहीं खाना है कोई भी क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में होने वाली सबसे बड़ी क्रांति कौन सी है? तो यहाँ पे सिंपल सा आंसर है औद्योगिक क्रांति। जो भी मैं ऑब्जेक्टिव करवा रही हूँ ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर एट है, भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई? तो 1990 के दशक में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम बाइबिल, क्या बाइबिल की छपाई की। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? तो इसका उत्तर हो जाएगा चीन। क्वेश्चन नंबर इलेवन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार तो लगता है आएगा ये क्वेश्चन की मेढक के प्रजनन प्रक्रिया को बाधित करने वाला रसायन कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा endrin is the right answer. सब आंसर सौ परसेंट सही है, कोई भी गलत नहीं है। ओके, आप लोग बुक से भी मिला सकते हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, बिहार में अति जल दोहन से भूमिगत जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? तो फ्लोराइड। देखिएगा ध्यान से, ये सब आने की संभावना है, बार बार कह रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, संविधान की धारा 21 का संबंध है किससे है? वन्य जीवों तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण से। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, बिहार के कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? तो यहाँ पे सात हो जाएगा सही उत्तर। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, भारत में किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक संभावनाएँ हैं? तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा राजस्थान। ठीक है, राजस्थान। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आ गया आप लोगों के पास, बिहार की सीमा में रेल मार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो छः हजार दो सौ तिरासी किलोमीटर यानी कि बासठ सौ तिरासी किलोमीटर। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन क्या है, तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को क्या कहा जाता है? तो सिंपल सा आंसर है स्थानिक ऊंचाई। देखिए क्वेश्चन में ही आंसर आप लोगों को पता चल जाएगा कि तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान, स्थान से आ गया स्थान, ठीक है, और ऊंचाई को ऊंचाई, स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को स्थानिक ऊंचाई कहते हैं। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन है, वर्ष सौ पचहत्तर भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो देखिए, देश में आपातकाल लागू हुआ था वर्ष 1975 भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? तो देश में आपातकाल लागू हुआ था। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 क्या है, बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व निम्नलिखित में से किसने किया? वहां पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका एक ट्रिक बनाया है हम। नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? ये क्वेश्चन जरूर आएगा कि नर्मदा घाटी परियोजना। देखिए यहाँ पे क्या है, दिख रहा है आप लोगों को ये कुछ, इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। बार बार कह रहे हैं बुक पढ़िए, बुक पढ़िए जितना भी रहता है ये सब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश। नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो मगम्मा याद कर लीजिए, दही वाली मगम्मा पढ़े हैं ना बुक, तो देखिए कैसे होता है। म से हो गया महाराष्ट्र और ग से हो गया गुजरात और म से हो गया मध्य प्रदेश, ठीक है। मगम्मा को याद कर लो, नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो मगम्मा, म से हो गया महाराष्ट्र, ग से हो गया गुजरात और म से हो गया मध्य प्रदेश। ओके, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है, लोकतंत्र का आत्मा किसे कहा जाता है? तो आत्मा कहा जाता है संविधान को। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, लोकतंत्र का प्राण किसे माना जाता है? तो लोकतंत्र का प्राण राजनीतिक दल को माना जाता है। ओके, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे, दल बदल कानून लागू होता है किस पे होता है? तो सांसदों और विधायकों पर। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ? ये सब क्वेश्चन याद करने वाला है कि उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को जनता दल यूनाइटेड पार्टी का गठन हुआ। ओके, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे क्या है, ट्वेंटी फाइव है, जिस देश की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक होती है वह देश कहलाता है, क्या कहलाता है? तो वह देश विकसित कहलाता है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे, एक ट्रिक है इसका भी मेरे पास। ओके, व्यावसायिक बैंकों का सर्वप्रथम राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया। जब इसका राष्ट्रीयकरण किया जा रहा था तो सब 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 कह रहे थे कि व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण में नो छो नहीं होना चाहिए, नहीं तो कम बेसी नहीं होना चाहिए, तो नो छो नो नहीं होना चाहिए। तो तो यहाँ पे नो छो नो नहीं होना चाहिए। तो नौ छः नौ, यहाँ पे नौ का अभिप्राय नाइन से कर लीजिए और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, ठीक है। व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। नौ छः नौ मत करो, व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण करने में नौ छः नौ मत करो, ठीक है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या है। यदि किसी वस्तु या सेवा का मूल्य 20 लाख से अधिक तथा एक करोड़ से कम हो तो उपभोक्ता कहाँ शिकायत कर सकता है? तो उपभोक्ता राज्य आयोग। जब यहाँ पे बात आए 20 लाख से अधिक और एक करोड़ से कम तो राज्य आयोग में, ठीक है। और ट्वेंटी एट है, भूकंप के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वाधर मतलब आप लोग को पता होगा ऊपर वाला, तो इसका उत्तर हो जाएगा अधिक केंद्र। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या है, पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर है। दूसरा स्तर क्या हो जाएगा? तो पंचायत समिति। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आप लोग ये ज्योग्राफी वाला पढ़ लीजिएगा बुक में। जैसे कि चावल का पूछा है, चावल किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? तो उष्ण आर्द्र इसी टाइप का गेहूँ और बाजरा का भी पूछ सकता है, ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए बुक में एक बॉक्स टाइप का रहता है, इकोनॉमिक्स सब बॉक्स टाइप का रहता है ना बुक में, और इसमें कुछ कुछ बातें लिखा हुआ रहता है, इस टाइप का भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। और ये कोमा वाला भी याद रखिए या एक कोमा वाला भी याद रखिए, ये सब आपको पढ़ के जाना है, तो आप लोग को अस्सी में चालीस लाने से कोई नहीं रोक सकता। आइए चलते हैं थर्टी वन पे, किस वर्ष साइमन कमीशन भारत आया? तो 1928 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, आधुनिक मुद्रा का रूप क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ सकता है, तो कागज का नोट। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या है, पंचानवे स्थापनाएं किसकी रचना है? तो मार्टिन लूथर की। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो यहाँ पे Bible is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा 1936 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, कानवार या कावर झील किस जिले में स्थित है? तो ये बेगूसराय में है, ओके। कानबर बस याद रखिए बेगू, बेगूसराय में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन से उद्योग शामिल थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोयला, लौह और कपास। औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन से उद्योग शामिल थे? तो कोयला, लौह और कपास। ट्रिक है, कलर के याद कर लो आप सभी।
क्या है? ट्रिक क्लर्क। तो क्या हो जाएगा? क से हो जाएगा कोयला, ल से हो जाएगा लौह और क से हो जाएगा कपास, ठीक है। क्लर्क औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन सा उद्योग शामिल था? तो क्लर्क था, कोयला, लौह और कपास। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या है, किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा सेडॉन का युद्ध, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है आप लोगों के पास, साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक थे कौन थे? तो कार्ल मार्क्स और एंगल्स। हिस्ट्री का जो vvi question देखे होंगे उन्हें याद हो गया होगा कि साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक थे तो कार्ल मार्क्स और Engels. Okay, question number fourteen है जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि कौन से संशोधन अधिनियम द्वारा सरकार का तीसरा स्तर बनाया गया था? तो ये तिहत्तरवां संशोधन। ओके, वीडियो को एंड करते हैं। अब objective question एक भी नहीं डलेगा, ये लास्ट वीडियो था। इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और जो भी बात बताई थी उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। फिर अस्सी में चालीस लाने से कोई नहीं रोक सकता है। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video, have a nice day.